Hello everyone, welcome to SuccessWithRai ACADEMY. 23 सितंबर 2021 के DainikJagran के राष्ट्रीय संस्करण को आज के इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले कोरोना से मरने वालों के परिवार को पचास हजार रुपए का मुआवजा दिया जाएगा, ये सुप्रीम कोर्ट ने बोला है। कोरोना संक्रमण के कारण मरने वाले स्वजन को पचास हजार रुपए की अनुग्रह राशि मिल सकती है। यह राशि राज्य आपदा राहत कोष से जारी की जाएगी और संबंधित परिवार के सदस्य के आधार से जुड़े खाते में सीधे ट्रांसफर की जाएगी। राष्ट्रीय आपदा प्रबंधन अथॉरिटी की ओर से तैयार गाइडलाइंस को गृह मंत्रालय ने सुप्रीम कोर्ट में पेश किया है। शीर्ष अदालत ने केंद्र सरकार को कोरोना से होने वाली मौतों के लिए अनुग्रह राशि दिए जाने की गाइडलाइन तैयार करने का आदेश दिया था। कोर्ट गुरुवार को इस गाइडलाइन पर सुनवाई करेगा। सुप्रीम कोर्ट को दी गई गाइडलाइंस के अनुसार कोरोना से मरने वालों के स्वजन को अनुग्रह राशि देने का फैसला मृत्यु प्रमाण पत्र और अन्य दस्तावेज की पड़ताल के बाद जिला आपदा प्रबंधन प्राधिकरण करेगा, लेकिन अनुग्रह राशि का भुगतान राज्य आपदा राहत कोष से किया जाएगा। सरकार ने सुप्रीम कोर्ट में साफ कर दिया कि कोरोना से होने वाली मृत्यु के पंजीकरण के लिए अनु-, अलग से गाइडलाइन जारी की जा चुकी है। नेक्स्ट न्यूज है कि नए मिशन पर मोदी। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने बुधवार को कहा कि अमेरिका की उनकी यात्रा भारत अमेरिका व्यापक वैश्विक राजनीतिक साझेदारी को मजबूती देने के साथ ही जापान व ऑस्ट्रेलिया के साथ संबंधों को प्रगाढ़ बनाने का अवसर प्रदान करेगी। मोदी दो साल बाद व्यक्तिगत उपस्थिति के साथ हो रही संयुक्त राष्ट्र महासभा की बैठक को संबोधित करने के साथ अपनी यात्रा का समापन करेंगे। इस दौरान वह पहले क्वाड शिखर सम्मेलन में शामिल होने के साथ ही अमेरिकी राष्ट्रपति समेत कई राष्ट्राध्यक्षों से मुलाकात करेंगे। अमेरिका की चार दिन की यात्रा पर रवाना होने से पूर्व जारी बयान में प्रधानमंत्री ने कहा कि राष्ट्रपति बाइडेन के साथ वह राष्ट्रीय व अंतर्राष्ट्रीय मुद्दों पर विचारों का आदान प्रदान करेंगे। साथ ही उपराष्ट्रपति कमला हैरिस के साथ भी उनकी विज्ञान व तकनीक पर खास तौर पर वार्ता होगी। नेक्स्ट न्यूज है कि दुरुस्त होगी डिजिटल एजुकेशन की गुणवत्ता, बनेगी कमेटी। कोरोना संकट काल में पढ़ाई के लिए अनिवार्य जरूरत, जरूरत बन चुकी डिजिटल एजुकेशन की गुणवत्ता को मजबूती देने और सभी तक उसकी पहुंच को आसान बनाने के लिए शिक्षा मंत्रालय ने पहल तेज की है। शिक्षा मंत्री धर्मेंद्र प्रधान ने बुधवार को इसे लेकर अब तक उठाए गए कदमों की समीक्षा की है। साथ ही इसकी गुणवत्ता और प्रसार को बेहतर रखने के लिए स्कूली शिक्षा सचिव की अगुवाई में एक उच्च स्तरीय कमेटी भी बनाने का सुझाव दिया है, जिसमें दूसरे संबंधित मंत्रालय के अधिकारी भी शामिल होंगे। शिक्षा मंत्री प्रधान का इस दौरान पूरा जोर डिजिटल एजुकेशन की गुणवत्ता को बेहतर बनाने और उसे रुचिकर बनाने को लेकर था। इसके लिए उन्होंने मंत्रालय के अधिकारियों को निर्देश दिए हैं कि वे नियमित रूप से इसकी समीक्षा करें, साथ ही यह सुनिश्चित करें जो कंटेंट उपलब्ध कराया जा रहा है वह बच्चों के लिए कितना आप कह सकते हैं कि मददगार है। नेक्स्ट न्यूज़ है कि एयर इंडिया के चेयरमैन राजीव बंसल विमानन सचिव बने। केंद्र सरकार द्वारा बुधवार को किए गए शीर्ष स्तरीय अधिकारियों के फेरबदल में एयर इंडिया के अध्यक्ष राजीव बंसल को नया उड्डयन सचिव नियुक्त किया गया है। कार्मिक मंत्रालय के एक आदेश में कहा गया है कि आर्थिक मामलों के विभाग में अतिरिक्त सचिव के राजारमन को दूरसंचार विभाग का सचिव नियुक्त किया गया है। राजा रमन अंशु प्रकाश की जगह लेंगे, जो 30 सितंबर को सेवानिवृत्त होने वाले हैं। वहीं नागालैंड कैडर के 1988 बैच के आईएएस अधिकारी बंसल इस महीने के अंत में सेवानिवृत्त हो रहे प्रदीप सिंह खरोला की जगह लेंगे। इस्पात सचिव प्रदीप कुमार त्रिपाठी को कार्मिक एवं प्रशिक्षण विभाग का सचिव नियुक्त किया गया है। आदेश के अनुसार गृह विभाग में अतिरिक्त सचिव गोविंद मोहन संस्कृति मंत्रालय के सचिव होंगे। दिल्ली विकास प्राधिकरण के उपाध्यक्ष अनुराग जैन को वाणिज्य और उद्योग मंत्रालय के उद्योग और आंतरिक व्यापार संवर्धन विभाग का सचिव नियुक्त किया गया है। National industrial corridor development corporation के सीईओ और एमडी संजय मूर्ति अब उच्च शिक्षा विभाग के सचिव होंगे। हिमाचल प्रदेश कैडर के उन्नीस सौ नवासी बैच के आईएएस अधिकारी मूर्ति 30 सितंबर को सेवानिवृत्त होने वाले अमित खरे की जगह कार्यभार संभालेंगे। सूक्ष्म, लघु और मध्यम उद्यम मंत्रालय के अतिरिक्त सचिव और विकास आयुक्त देवेंद्र कुमार सिंह सहकारिता मंत्रालय के सचिव होंगे। सुनील वर्धवान वर्धवाल जो वर्तमान में कर्मचारी भविष्य निधि संगठन में केंद्रीय भविष्य निधि आयुक्त हैं, को श्रम और रोजगार मंत्रालय का सचिव नियुक्त किया गया है। नेक्स्ट न्यूज है कि नेशनल सिंगल विंडो सिस्टम शुरू, और यह है बिजनेस पेज से। अर्थव्यवस्था की रिकवरी के साथ निवेश में तेजी के लिए सरकार ने एक महत्वपूर्ण कदम उठाते हुए बुधवार को नेशनल सिंगल विंडो सिस्टम की शुरुआत कर दी है।
फिलहाल 18 केंद्रीय विभाग और 9 राज्य इस सिंगल विंडो के प्लेटफॉर्म से जुड़ चुके हैं, यानी कि इन 18 विभागों से अलग-अलग मंजूरी नहीं लेनी होगी और सिंगल विंडो के जरिए आवेदन करने पर ही काम हो जाएगा। इसी तरह प्लेटफॉर्म से जुड़ने वाले 9 राज्यों के स्थानीय निकायों से भी कारोबार के लिए अलग-अलग मंजूरी नहीं लेनी होगी। वाणिज्य व उद्योग मंत्री पीयूष गोयल ने बताया कि अभी एनएसडब्ल्यूएस का सॉफ्ट लॉन्च किया गया है। दिसंबर तक इस विंडो से 14 और केंद्रीय विभाग एवं 5 राज्य जुड़ जाएंगे। इस साल दिसंबर के बाद से नए कारोबार की शुरुआत के लिए केंद्र सरकार के 32 विभागों के साथ 14 राज्यों की एजेंसियों से इस सिंगल विंडो के माध्यम से मंजूरी मिल सकेगी। नेक्स्ट न्यूज है कि सतत वृद्धि के लिए स्वास्थ्य और बुनियादी ढांचे में अधिक निवेश की जरूरत। भारतीय रिजर्व बैंक के गवर्नर शक्तिकांत दास ने बुधवार को कहा कि महामारी के बाद सतत आर्थिक वृद्धि के लिए स्वास्थ्य सुविधा और बुनियादी ढांचा क्षेत्र में निवेश तथा श्रम एवं उत्पाद बाजार में सुधार के आगे बढ़ाने की जरूरत है। AIMA राष्ट्रीय प्रबंधन सम्मेलन को संबोधित करते हुए दास ने कहा कि सतत वृद्धि और रोजगार के अवसर सृजित करने के लिए स्वास्थ्य, शिक्षा, डिजिटल क्षेत्र में ढांचागत सुविधाओं में निवेश बढ़ाने की वकालत की है। उन्होंने कहा कि कोरोना महामारी ने उभरते और विकासशील देशों में सबसे ज्यादा गरीब और वंचित तबकों को प्रभावित किया है। दास ने कहा कि हमारा प्रयास महामारी के बाद रहने योग्य और टिकाऊ वृद्धि सुनिश्चित करने का होना चाहिए। आने वाले समय में निजी खपत को टिकाऊ रूप से पटरी पर लाना महत्वपूर्ण होगा। यह ऐतिहासिक रूप से समग्र मांग का मुख्य आधार रहा है। नेक्स्ट न्यूज है कि दिसंबर के आखिरी तक यूएई के साथ व्यापक व्यापार समझौता। निर्यात प्रोत्साहन के लिए पिछले कुछ महीनों में भारत कई देशों के साथ व्यापार समझौते को अंजाम देने की कोशिश में जुटा है। इसी क्रम में 23 सितंबर से संयुक्त अरब अमीरात के साथ Bharat comprehensive economic partnership agreement को लेकर औपचारिक वार्ता शुरू करने जा रहा है। दोनों देश सी, सीपा से जुड़ी वार्ता को इस साल दिसंबर तक समाप्त कर लेंगे और अगले साल मार्च के दोनों अगले साल मार्च में दोनों देश सीपा समझौते पर हस्ताक्षर कर लेंगे। बुधवार को यह घोषणा भारत के वाणिज्य और उद्योग मंत्री पीयूष गोयल और यूएई के विदेश व्यापार मंत्री थानी बिन अहमद अल जौदी ने संयुक्त रूप से की है। वर्ष 2019-20 में दोनों देशों के बीच उनसठ अरब डॉलर का कारोबार किया गया था। सीपा के तहत दोनों देशों ने अगले पाँच सालों में वस्तुओं के कारोबार को 100 अरब डॉलर तो सेवा क्षेत्र के कारोबार को 15 अरब डॉलर तक ले जाने का लक्ष्य रखा है।
नेक्स्ट नेक्स्ट न्यूज़ है कि एडीबी ने भारत के वृद्धि अनुमान को घटाकर 10 फीसदी किया। एशियाई विकास बैंक यानी एशियन डेवलपमेंट बैंक ने भारत में महामारी की दूसरी लहर से हुए नुकसान के चलते चालू वित्त वर्ष के लिए देश के आर्थिक वृद्धि अनुमान को घटाकर 10 प्रतिशत कर दिया है। इससे पहले अप्रैल में एडीबी ने चालू वित्त वर्ष के दौरान 10 सॉरी 11 प्रतिशत की वृद्धि दर का अनुमान जताया था। एशियन डेवलपमेंट बैंक ने अपनी ताजा आर्थिक परिदृश्य में कहा है कि वर्ष 2021 के लिए भारत के वृद्धि पूर्वानुमान को संशोधित किया गया है। एशियाई विकास परिदृश्य अपडेट 2021 में कहा गया है कि वित्त वर्ष 2021 की शेष तीन तिमाहियों में अर्थव्यवस्था में तेजी की उम्मीद है और इसे पूरे वित्त वर्ष में 10 फीसदी की दर से बढ़ने की उम्मीद है। नेक्स्ट न्यूज़ है एडिटोरियल पेज से। एडिटोरियल पेज में पहला आर्टिकल है, काबुल में अभी खत्म नहीं हुआ खेल, और यह आर्टिकल लिखा है centre for Himalayan Asia studies के चेयरमैन विजय क्रांति द्वारा। अफगानिस्तान से अमेरिकी सैनिकों की वापसी के बाद से भारत में एक खास वर्ग की खुशी का कोई ठिकाना नहीं रह गया है। इनमें देसी कम्युनिस्ट आगे हैं, जो एशिया में चीन के बढ़ते दबदबे से काफ़ी उत्साहित हैं। साथ ही इस्लामिक जिहाद के पैरोकार, भाजपा तथा मोदी विरोधी पार्टियों के नेता और ऐसे छदम सेक्युलरिस्ट भी इनमें शामिल हैं, जिन्हें भारत के कमजोर होने का कोई मलाल नहीं है। लेकिन मोदी सरकार के मुश्किल में पड़ने के आसार से उनकी बाछें खिल गई हैं। उन्हें अफगानिस्तान में अमेरिकी हार से भी ज़्यादा खुशी इस बात की हो रही है कि अब मोदी सरकार दुनिया में अकेली पड़ जाएगी, उनका अपना एजेंडा चल निकलेगा। उधर पाकिस्तान ने भी उम्मीद जताई है कि अफगानिस्तान में फतह हासिल करने वाले इस्लामिक लड़ाके अब कश्मीर में जिहाद शुरू करेंगे। इन तमाम लोगों के अलावा विश्लेषकों का भी एक वर्ग ऐसा है जिसका मानना है कि अफगानिस्तान में अमेरिकी पलायन के साथ भारत के लिए हालात मुश्किल हो जाएंगे। सतही तौर पर उनकी दलीलें कुछ हद तक तर्कसंगत भी दिखती हैं, लेकिन ये ऐसे विश्लेषक हैं जो न तो भारत की भीतरी जिजीविषा को जानते हैं और न ही उस इतिहास को समझना चाहते हैं। भारत के लिए निराशा भरी भविष्यवाणी करने वाले ये जो भविष्यवाणी करने वाले लोग हैं, उनका मानना है कि दक्षिण एशिया के नए समीकरण में अब ईरान और रूस के साथ भारत के रिश्ते पहले की तरह भरोसेमंद नहीं रहेंगे। लेकिन अफगानिस्तान में अमेरिका की जगह चीन और पाकिस्तान के साझा उपस्थिति को भारत की हार बताने वाले लोगों की यह खुशी बहुत लंबी चलने वाली नहीं है। उधर पाकिस्तान में कुछ लोग अभी से मानने लगे हैं कि अफगानिस्तान पर तालिबान कब्जे के बाद इस्लामिक जिहाद जल्द ही पाकिस्तान में भी जोर पकड़ेगी। इससे रूस और ईरान के सामने बड़ी चिंता खड़ी हो गई है। उनकी देहरी पर कट्टर और हिंसक इस्लाम की नई मौजूदगी से उनके आंतरिक समीकरण गड़बड़ाने का खतरा पैदा हो गया है। कोड़ में खाज का आलम यह है कि ईरान और रूस के बगल में बसे अफगानिस्तान में चीन की दादागिरी वाली उपस्थिति उनके लिए एक गंभीर चुनौती बनने जा रही है। रूस तो चीनी दुश्मनी का स्वाद कई बार चख चुका है, अब बारी है अमेरिका की नई क्षमताओं को, जो विदेशी भूमि पर अपने सैनिकों की शहादत के खौफ से पूरी तरह मुक्त हो गया है। अफगानिस्तान के बदलते माहौल और वहां चीन की बड़ी पैठ के लिए भारत के लिए अगर कोई नई चुनौती खड़ी है तो कई नई संभावनाएं भी जताई गई हैं। एक तो अमेरिका के अचानक भाग खड़े होने से भारत को अमेरिका के पल्लू में बंधे रहने की मजबूरी से मुक्ति मिल गई है। नए समीकरणों में अब वह ईरान और रूस के साथ रिश्तों को नए सिरे से परिभाषित कर सकता है, क्योंकि न केवल इन दोनों देशों के लिए बल्कि खुद अमेरिका के लिए भी भारत का महत्व पहले से ज़्यादा बढ़ने वाला है। इस्लामिक आतंकवाद की उलझनों में चीन के उलझने की आशंका भी अब उनकी हेकड़ी को कम ही करेगी। खुद अफगानिस्तान के भीतर पिछले 20 साल में भारत ने जिस तरह से विकास और सहयोग के बूते अपनी दोस्ताना छवि बनाई है, वह केवल आम अफगानों के ही मन में नहीं बल्कि तालिबान के दिलों में भी भारत के लिए अपने दस्तावेज खोलेगी। जहां तक भारत जहां तक भारत में मोदी विरोधी और भारत विरोधी के बुखार से तपे हुए लोगों की बात है तो उन्हें यह समझ में आ जाना चाहिए कि उनके सभी उकसावों के बावजूद मोदी सरकार अपने हजारों लोगों को सुरक्षित लाने में कामयाब रही है। नेक्स्ट न्यूज़ है कि मातृभाषा है आत्मनिर्भरता की कुंजी। इन दिनों कई देशों में कई प्रतिष्ठानों में हिंदी पखवाड़े के अंतर्गत हिंदी को प्रोत्साहन देने वाली गतिविधियां चलाई जा रही हैं। ऐसे में हमें यह सुनिश्चित करना होगा कि ऐसे भाषाई आयोजन मात्र एक रस्म अदायगी वाले औपचारिक समारोह बनकर न रह जाएं, अपितु देश में हिंदी के संरक्षण एवं संवर्धन के लिए निरंतर रूप से अभियान जारी रहे। यह सही है कि नई शिक्षा नीति में मातृभाषा की महत्ता स्वीकार की गई है। उसमें उल्लेखनीय है कि प्राथमिकता से लेकर उच्च शिक्षा तक पाठ्यक्रम भारतीय भाषाओं में ही तैयार किए जाएंगे। यह एक बड़ी चुनौती है जिसमें शिक्षाविदों और भाषाविदों के व्यापक सहयोग से ही पार पाया जा सकता है। केंद्रीय मानव संसाधन विकास मंत्रालय का नाम बदलकर शिक्षा मंत्रालय करने के पीछे मंतव्य भी यही है। शिक्षा ही मानव को संशोधन संसाधन के रूप में विकसित करने का आधार होती है। देश इन दिनों आत्मनिर्भरता की बहुत चर्चा है। आत्मनिर्भरता वास्तव में प्रत्येक स्तर पर सोची जाने वाली एक राष्ट्रव्यापी सोच है। इस सोच में देश की समृद्धि और विकास में शामिल हर छोटी बड़ी इकाई का समावेश जरूरी होगा। यदि इसे संभव बनाना है तो उत्पादकता से जुड़े सभी वर्गों के लिए वही भाषा अपनानी होगी जो उन्हें कार्यकुशल, निपुण और कामयाब बनाए। इससे वे अपने कार्य क्षेत्र में विशेषज्ञता हासिल कर पाएंगे। वास्तव में आत्मनिर्भरता के लिए सर्वाधिक महत्वपूर्ण है शिक्षा। शिक्षा तभी सहज एवं सरल हो सकती है जब वह मातृभाषा में हो। इसे ऐसे समझें कि जब कामगारों और काम करने वालों की भाषा समान होगी तो उस उनमें आपस में बेहतर संप्रेषण स्थापित किया जा सकेगा। नेक्स्ट आर्टिकल है नशे का काला कारोबार। ये हमारे एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट नहीं है और आज स्पोर्ट्स पेज में भी कोई ऐसी न्यूज़ नहीं है जिसे हम डिस्कस करें। तो ये आज का यानी 23 सितंबर 2021 का दैनिक जागरण का राष्ट्रीय संस्करण था। I hope आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक और शेयर कर दीजिएगा। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।